घर में पितरों की तस्वीर कहां पर लगाएं? पितृ हमारी जिंदगी में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। पितृ यानी कि हमारे वो बुजुर्ग जो इस दुनिया में नहीं है, पर हम उन्हें मानते हैं, हम उनकी पूजा करते हैं, हम श्राद्ध में उनके लिए खाना बनाते हैं, पंडित को खिलाते हैं, उनकी तस, तस्वीर को घर में लगाते हैं। पितरों की तस्वीर घर में सही जगह पर होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि असल मायने में हमारे घर में एक स्थान पितरों के लिए है और अगर हम उन्हें गलत स्थान पर रख देते हैं, उन्हें गलत गलत स्थान पर हम लगा देते हैं, तो हमारी लाइफ में सक्सेस पाथ में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ जाती है। घर में पितरों की तस्वीर लगाने के लिए जो सबसे बेस्ट जोन है वो है south west zone. South west zone पितरों का जोन माना गया है। हमारे पितृ वहां से हमें कंटिन्यूअसली आशीर्वाद देते हैं, हमारी सपोर्ट में रहते हैं और हमारी लाइफ में आगे जाकर प्रोग्रेस भी होती है। कभी भी हमें भूल कर भी पितरों की तस्वीर को मंदिर में नहीं लगाना चाहिए। नॉर्थ ईस्ट की दिशा में कभी भी पितरों की तस्वीर को नहीं लगाना चाहिए। ईस्टर्न डायरेक्शन में, ईस्ट की दिशा में, पूर्व की दिशा में कभी भी पितरों की तस्वीर को नहीं लगाना चाहिए। अगर हम यहाँ पर पितरों की तस्वीर लगाते हैं तो हमारे पितृ हमारे से नाराज भी हो जाते हैं और हमारी लाइफ में सक्सेस पाथ भी कहीं ना कहीं रुकता है और बहुत सारी मुश्किलें, प्रॉब्लम्स हमारी लाइफ में आ सकती हैं। तो अगर आपको अपने घर पे पितरों की तस्वीर लगानी है या आपने अपने घर में पितरों की तस्वीर लगाई हुई है, तो ये निर्धारित जरूर करें कि आप अपने घर में पितरों की तस्वीर को घर के साउथ वेस्ट कॉर्नर में लगाएं। इसके अलावा आप वेस्ट की वॉल पर भी पितरों की तस्वीर लगा सकते हैं अगर साउथ वेस्ट में आपके पास जगह नहीं है। और ये भी ध्यान रखें कि उनकी तस्वीर का जो फ्रेम है वो गोल्डन कलर का अगर होता है तो और ज्यादा बेहतर है। तो घर में अगर आपको पितरों का आशीर्वाद लेना है, आपको अपनी जिंदगी में अपने पितरों का, बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद चाहिए, तो ध्यान रखें कि आप अपने घर में पितरों की तस्वीर को घर की साउथ वेस्ट की दिशा में लगाइए ताकि आपको उनका आशीर्वाद मिलता रहे और आप अपनी जिंदगी में कंटिन्यूअसली ग्रो कर सकें और सक्सेस पा सकें। धन्यवाद।